अगर आप Redmi Note 7 Pro, Redmi Note 7S या Redmi Note 7 या Redmi Note 8 या Redmi Note 8 यूज़ करते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वालों कि आपको कौन सा अपडेट पहले मिलने वाला है इंडिया में क्योंकि इसकी बीटा डेस्टिंग तो चाइना में बहुत पहले से चल रही था Android 10 की और अब यहाँ पर इसकी जो बीडा डेस्टिंग है वो MIUI 12 की स्टार्ट हो चुकी है और बहुत सारे सस्क्राइबर और बहुत सारे यूज़र्स को ये अपडेट मिल चुका है और इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको ये भी बताऊंगा अगर आप Android 10 और MIUI 12 को अभी के अभी इस्टॉल करना चाहते है Redmi Note 7, Redmi Note 7S या Redmi Note 8 या Redmi Note 7 Pro में तो आप अभी के अभी उसको कर सकते हैं और ये वीडियो आप लास्ट का देखते रही है क्योंकि इस वीडियो मैं आपके सारे डाउट क्लियर करने वाला हूं MIUI 12 के वारे में और Android 10 के वारे में कि कौन सब्देट पहले आपको इंडिया में मिलने वाले है सब्सक्राइब कर देखते रहें और चैनल को अभी सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को दबा लीजिए जिससे जो मैं रोज यूडियो अप्लोड करता हूं उसका नोडिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और आप टेक्नलोजी इन वर्ड से हमें सा कनेक्टेट रहेंगे और साथ मैं टेलीग्राम गुरूप का भी मैं लिंक की डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं जिसको आपको अभी के अभी जोईन कर लेना है क्योंकि मैं सारी इंफ्रमिशन यहाँ पर शेयर करता है रहता हूं सारी फाइल सारे एपीकेश सारे वॉल पेपर तो सारी इंफ्रमिशन सबसे पहले मैं वहीं शेयर कर देता हूं इसलिए इसको सबसे पहले आप जोईन कर लीजए चलिए करते हैं start तो चलिए काई सबसे पहले हम बात करते हैं Android 10 के बारे में Android 10 के अगर हम बात करें तो इसकी बीटा डेस्टिंग तो बहुत ताम पहले से चल रही है चाइना में इवन इसकी बीटा टेस्टिंग चाइना में क्लोज भी कर दिए कि एंड्रोइड टेन की जगे पर जो है ना एंड्रोइड टेन को अप्डेट है वो माई यूवाई 12 के साथ मिल चुका है तो इंडिया में आते आते इसको कितना टाइम लगने वाला गर मैं इंड आने में भी आपको काफी टाइम लगने वाला है क्योंकि अभी वो जुलाई से आप समझ लीजिए ऑगस्ट के बीच में आपको ये अपडेट मिल सकता है क्योंकि बीटा टेस्टिंग इसकी स्टार्ट हुई है कुछ सेलक्टेट जो डिवाइस जितने भी प्रेस्टर किया और इंडिया में यहां पर आते आते अभी काफी जाधा टाइम लगने वाला है क्योंकि इंडिया में सबसे पहले चाइना में इसकी बीटा डेस्टिंग होगी उसके बाद इसके बग्स वगएरा फिक्स किया जाएंग फिर स्टेवल अपडेट में आगा और यहां पर लास तक यानि मिड मैं से लेके लास तक आपको यह अपडेट देखने को मिल जाएगा इंडिया में चाहें वो पहले बीटा डिस्टिंग जो होती है उसके लिए इस्टेशन जैसे भी स्टार्ट होंगे उसके बारे मैं आपको बता दूंगा किस तरी की तरी किया करना है ल और अब इसमें थोड़ा सा टाइम यह पर लगने वाला है लेकिन आपको मैं के लास्ट में इसमें मिल भी सकता है और नहीं भी यह चीज़ कंफर्म नहीं है लेकिन रिड़ मी नोट 7 एस और रिड़ मी नोट 7 प्रो में इन दोनों टीनों डिवाइसिस में आपको मैं मिड म माई से लास्ट माई तक आपको देखने को एंड्रोइट 10 का सपोर्ट मिल जाएगा और अब मैं बात करने वाला हूं कि आप अभी के अभी अगर यह फाइल को फ्लैश करना चाहते हैं अगर मैं यहां पर बात अगर आप इन ड्वाइस में मतलब इन फोन्स में अबिट एंड्रोइट 10 फ्लैश करना चाहते हैं तो सारी फाइल्स का लिंक में डिस्क्रिप्शन दे रहा हूं लेकिन इसका तरीका यही है अप TWRP अगर आपके फोन में फ्लैश है तो उसके माध्धियम से यानिक उसके थु और यो आप अभी कि भी को फ्लैश कर रहे हैं आपने बहुंस से यूटुबर को देखा उन्हों इसको फ्लैश कर रहा Eh यह लेकिन मैंने इसको फ्लैस इस ern rarely किया मैं इस इस रहों में अभी बहुत ज़यादा बक्स है अब यह दो अप्डेट आने देते उससे ही हमारी जो परिशानिया वो बहुत जादा हैं और हम अगर इसको फ्लेश कर लेंगे तो और ज्यादा प्रॉब्लम क्रिट हो जाएगी फोन के साथ इसलिए आपको अभी यह फ्लेश नहीं करना अगर आपकी मर्जी है तो आप अपने डिवाइस में इसको टी डपलू को आने दें या Android 10 को आने दें उसके बाद देखेंगे अगर इसमें वक्स वगएरा फिक्स होते हैं इसको फ्लेश करेंगे गाइस वीडियो अच्छा लगाते हैं इसको लाइक कीजिए अपने फ्रेंस में इसको शेयर कीजिए चैनल पर पहली बार आए है चैनल को अभी के के फीचर MIUI 11 में यूज करना है तो बहुत सारे फीचर्स के बारे मैंने वीडियो मना रखेंगे आप देख सकते हैं सारे फीचर्स यहां पर आपको मिल लेंगे मिलता हूं नेक्स्ट टूडियो में थैंक्स वाचिंग आई सी यू इन दे नेक्स्ट वान